हेलो, तो स्वागत है आप सबका आप ही के channel DK Parth YouTube channel पर। आज का हमारा टॉपिक है श्वसन तंत्र, respiratory system के बारे में बताने वाले हैं कि यह होता क्या है। ये Biology का टॉपिक है। उम्मीद होगा आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, क्योंकि इसी तरह से वीडियो हमारे चैनल पर पड़ी हुई हैं, आप जाकर देख सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं श्वसन तंत्र के बारे में कि इसमें होता क्या है, larynx क्या होता है, ब्रोंकाई क्या होता है, traechia क्या होता है, pharynx क्या होता है, nasal cavity, lungs and bronchioles, alveoli सब क्या होता है, इन सब के बारे में डिटेल में हम नॉलेज आपको देंगे। तो वीडियो को जरूर देखें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल पर नया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करते आइए, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तभी तो आपको इसी तरह वीडियो मिलते रहेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Respiratory system, श्वसन तंत्र, इसको हिंदी में बोलते हैं श्वसन तंत्र, इंग्लिश में बोलते हैं respiratory system. ये श्वसन होता क्या है, श्वसन का मतलब क्या होता है एंड इसमें तंत्र क्यों उसको बोलते हैं, इन सब के बारे में बताने वाले हैं कि इसको क्यों बोलते हैं। तंत्र समझ लीजिए पहले क्यों बोलते हैं, क्योंकि श्वसन जो हमारा प्रोसेस होता है, श्वसन जो होता है उसमें कई तरह के अंग मिलकर काम करते हैं। तो कई तरह के अंगों का मिलकर काम करना, एक साथ जुड़कर एक पूरी प्रक्रिया में भाग लेना, वो कहलाता है तंत्र। तो इसलिए श्वसन हो रहा है, श्वसन में कई अंग भाग ले रहे हैं, इसको बोलते हैं श्वसन तंत्र, respiratory system, क्योंकि एक प्रणाली काम कर रही है, एक सिस्टम काम कर रहा है। तो इसमें देखते हैं क्या क्या होता है। पहले होता है ऑक्सीकरण होता है। ऑक्सीकरण क्या मतलब क्या होता है, यानी oxygen का यूज हो रहा है, oxygen से कुछ काम हो रहा है, इसलिए उसको बोलते हैं क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण होता है। तो श्वसन का मतलब केवल ये नहीं होता है कि केवल हम सांस लिए अंदर और सांस छोड़े, केवल ये नहीं होता है, इसको बोलते हैं ब्रीथिंग। आगे हम आपको उसके बारे में बताएंगे। श्वसन का मेन मतलब होता है कि हमने सांस को अंदर लिया, गैस को अंदर लिया, वो गैस हमारे शरीर के आर्गन से होते हुए जाएगी, हमारे blood में मिलकर हमारे सेल तक जाएंगी, सेल में जाकर ग्लूकोज को बर्न करेंगी, तोड़ेंगी उसको, एंड उसमें से ऊर्जा मिलेगा, उष्मा मिलेगा एंड carbon dioxide लेकर blood बाहर लेकर आएगा गैस के थ्रू। तो ये पूरी प्रोसेस जो होता है, ये पूरी जो प्रक्रिया होती है, इसको हम बोलते हैं श्वसन। न कि श्वसन बोलेंगे केवल हम सांस अंदर लिए सांस बाहर छोड़ें, इसको तो बोलते हैं श्वासोच्छ्वास, यानी ब्रीथिंग बोलते हैं इसको। लेकिन श्वसन का मतलब होता है रेस्पिरेटर, रेस्पिरेशन का मतलब ही होता है कि सांस को अंदर लेना और हमारे शरीर में जो ग्लूकोज उसको बर्न करके उष्मा ऊर्जा प्रदान करना, carbon dioxide को बाहर लेकर आना, ये पूरी प्रक्रिया श्वसन कहलाती है। तो इसमें होता है पहला प्रोसेस क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है, यानी कि oxygen अंदर आती है एंड ऑक्सीडेशन होता है।
एंड फिर दूसरा क्या होता है, ऊर्जा एंड उष्मा निकलती है। ऊर्जा उष्मा निकलती है, यानी कि ग्लूकोज जब बर्न होता है तो उसमें से ऊर्जा निकलेगी। ऊर्जा किस फॉर्म में निकलती है, एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के रूप में ऊर्जा निकलती है, जो क्या होता है हमको काम करने यानी वर्क करने में हेल्प करता है। एंड उसमें से निकलेगा क्या, carbon dioxide. Carbon dioxide क्या होता है, जैसे बोलते हैं ना कि हम लोग oxygen लेते हैं, carbon dioxide बाहर को छोड़ते हैं, तो वही carbon dioxide ग्लूकोज जलने के बाद ऊर्जा मिलती है, उष्मा मिलती है, उसके बाद हमको carbon dioxide भी मिलती है। तो carbon dioxide को बाहर तो निकालना है, तो carbon dioxide निकलेगा। फिर उसके बाद उसमें क्या होगा, हमको कैटाबोलिक प्रोसेस होता है। कैटाबोलिक का मतलब वही जो oxygen जाता है हमारे शरीर में सांस के द्वारा गैस के रूप में, तो ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करता है, तोड़ता है। तोड़ने का काम क्या कहलाता है, कैटाबोलिक। एंड जोड़ने का काम क्या कहलाता है, एनाबोलिक। तो ये प्रोसेस होते हैं। तो ये पूरी प्रक्रिया क्या कहलाती है, respiratory system, श्वसन तंत्र कहलाती है। तो अब देखते हैं हम कि इसमें जो कई तरह के जीव जो हैं हमारे पृथ्वी पर उपलब्ध, वो उनके श्वसन अंग किन किन कौन कौन से श्वसन अंग है, हमारे में कौन सा श्वसन अंग है, बाकी या कीट में कौन सा श्वसन अंग है, सभी जीवों में कौन कौन से श्वसन अंग, उसके बारे में देखते हैं नेक्स्ट। कुछ जीवों के श्वसन अंग के बारे में हम देख लेते हैं कि कुछ जीव के जो श्वसन अंग है वो कौन कौन से हैं। जैसे कि हम लोगों की बात कर लीजिए, यानी मनुष्यों की बात कर लीजिए और कोई जीवों की बात कर लीजिए, एनिमल की, जो जीव बच्चे पैदा करते हैं, अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं, उसको बोलते हैं मैमल्स, यानी उसको बोलते हैं क्या, स्तनधारी जीव। स्तनधारी का मतलब जो जीव बच्चे पैदा करे, अंडे न दे, बच्चे पैदा करे और अपने बच्चों को दूध पिलाए, वो क्या कहलाता है, स्तनधारी जीव। तो स्तनधारी जीव जो होता है, मैमल्स जो होते हैं, इंग्लिश में मैमल्स बोलते हैं, वो कैसे सांस लेते हैं, lungs के द्वारा, फेफड़े के द्वारा श्वसन करते हैं। कीट जो होते हैं, कीट पतंगे जो कीड़े मकोड़े होते हैं, जो छोटे जीव होते हैं ज़मीन पर रेंगने वाले छोटे छोटे जीव, वो क्या, वो कौन किससे लेते हैं, ग्रास नली यानी श्वास नली, traechia से अपना श्वसन करते हैं, traechia से। जलीय जीव होते हैं, जो जल में रहने वाले जीव होते हैं, वो कैसे लेते हैं, गिल से यानी गलफड़ से श्वसन अपना करते हैं। क्लोम, जिसको हिंदी में क्लोम बोलते हैं, इंग्लिश में गिल्स बोलते हैं। एंड एक गलफड़ शब्द होता है जो क्या उर्दू भाषा है, उसको बोलते हैं। इनसे जलीय जीव अपना श्वसन करते हैं। मेढक कैसे करते हैं, मेढक दो तरह से, एक जो मिट्टी के अंदर रहता है मेढक, वो त्वचा से श्वसन करता है, एंड जो जमीन पर रहता है वो लंग से श्वसन करता है यानी फेफड़े से करता है। और बड़ा जो मेढक जो पानी में रहता है वो भी लंग से, फेफड़े से श्वसन करता है। लेकिन जो मेढक का बच्चा जो होता है, जो पानी में क्यों रहता है छोटा, जिसको बोलते हैं टैडपोल, वो गलफड़ से श्वसन करता है यानी गिल से श्वसन करता है। तो कुछ जीवों के आपने नाम देख लिए हैं कि वो श्वसन, उनके श्वसन अंग कौन से हैं, उनके बॉडी में किस अंग से वो श्वसन करते हैं। तो हम लोग जो होते हैं, मनुष्य जो होता है स्तनधारी होता है, जो भेड़ बकरी बच्चे शेर बाघ गाय भैंस जो होते हैं, ये सब अब बच्चे, इन सब के श्वसन अंग जो हैं ये lungs होते हैं, फेफड़े होते हैं। तो देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में।
नेक्स्ट स्लाइड जो हमारी है वो श्वासोच्छ्वास की यानी ब्रीथिंग की हो। जैसा कि लोग नॉर्मल भाषा में बोलते हैं ना, श्वसन क्या होता है भाई, सांस लिया अंदर अंदर बाहर छोड़ा, यही श्वसन होता है। लेकिन ये श्वसन नहीं होता है। श्वसन हमने पिछले आपको बता दिया स्लाइड में कि श्वसन असली होता क्या है। आप देखते हैं ब्रीथिंग क्या होता है, श्वासोच्छ्वास क्या होता है, असली लोग यही जानते हैं। तो ब्रीथिंग जो होता है वो सांस को अंदर लेना यानी गैस को अंदर लेना और गैस को बाहर छोड़ना, ये आपका ब्रीथिंग कहलाता है, श्वासोच्छ्वास कहलाता है। तो गैस को अंदर लेना यानी सांस को अंदर लेना क्या कहलाता है, इंग्लिश में इंस्पायरेशन। बाहर छोड़ना क्या कहलाता है, एक्सपायरेशन। इसमें क्या होता है देखते हैं, जब सांस को अंदर लेते हैं यानी गैस को जब अंदर लेते हैं तो इसमें नाइट्रोजन आपका 78% लेते हैं, oxygen की मात्रा आप 21% लेते हैं एंड carbon dioxide की मात्रा क्या लेते हैं, 0.03% लेते हैं। क्यों? क्योंकि oxygen तो हमको सबसे ज़्यादा चाहिए, तभी तो हम जो सांस लेते हैं oxygen तो ये तो लेते हैं, तो oxygen की मात्रा हमको सबसे ज़्यादा चाहिए। सबसे ज़्यादा क्या उसकी इक्कीस इक्कीस परसेंट की मात्रा पूरे वायुमंडल में है ही हमारी पृथ्वी पर, तो इक्कीस परसेंट हमको चाहिए। उसके बाद जो carbon dioxide लेते हैं zero point zero three percent लेते हैं, क्योंकि carbon dioxide की हमको ज़रूरत नहीं होती है। हमारे शरीर में carbon dioxide की मात्रा खुद बनती है, उसको हम बाहर निकालते हैं, इसलिए carbon dioxide की मात्रा बहुत कम ले लेते हैं। लेकिन गैस जो हमको वायुमंडल में जो गैस हमारा है उसमें तो सभी गैसें उपलब्ध हैं, तो उसमें से जो हमको ज़रूरत है वो ले लेते हैं, बाकी सारी गैसें फिर बाहर आ जाती हैं। तो जब सांस अंदर लेते हैं तो 78% नाइट्रोजन, 21% आपका रहता है oxygen एंड 0.03% रहता है आपका carbon dioxide. जब हम सांस को बाहर छोड़ते हैं यानी कि जब रेस्पिरेशन हमारे अंदर हो जाता है, जब वहाँ से ग्लूकोज टूटने के बाद ऊर्जा मिलने के बाद जब carbon dioxide वहाँ पर नया बनता है, तो उत्सर्जन होता है, तो उस carbon dioxide को बाहर लेकर आती है जो गैस, तो उसमें कितनी गैस की कितनी परसेंटेज मात्रा रहती है, उसमें भी आपका नाइट्रोजन 78% रहता है, oxygen की मात्रा 17% रहती है, 17% रहती है। लेते हैं इक्कीस परसेंट, छोड़ते हैं सत्रह पर, फिर भी oxygen की मात्रा हम बाहर देते हैं एंड carbon dioxide की मात्रा फोर परसेंट होती है। तो हमने समझ लिया श्वासोच्छ्वास ब्रीथिंग क्या होता है, कितना गैस अंदर लेते हैं, कितना बाहर छोड़ते हैं, कौन कौन सी कितने परसेंटेज में। तो अब देखते हैं श्वसन की क्रियाविधि, श्वसन तंत्र की क्रियाविधि, इसके आर्गन कहाँ से कौन कौन से आर्गन है, कौन कौन से आर्गन इन्वॉल्व होते हैं, कैसे होता है श्वसन, ये देखते हैं। तो इसमें आपका पहला होता है माउथ, जहाँ से आप सांस को लेते हैं, माउथ एंड नोज के द्वारा सांस का जो मार्ग होता है उनको हम देख लेते हैं। श्वसन के जो मार्ग होते हैं तो नोज एंड माउथ से आप एयर को, गैस को अंदर लेते हैं। फिर उसके बाद वो गैस जाता है आपके pharynx. pharynx क्या होता है, जस्ट आपके टंग के जस्ट नीचे गले के पास आपका pharynx है, जहाँ से आपका भोजन और पानी आपके शरीर में जाता है, तो pharynx होता है। pharynx के बाद आपका larynx होता है। larynx क्या कहता है, वो वोकल कॉर्ड होता है, यानी उससे आवाज़ आपको निकलती है, जस्ट आपके वो गले के पास रहता है। उसके जस्ट नीचे आपका रहता है traechia.
traechia को बोलते हैं श्वास नली, जिससे आपका एयर जाता है आपके lungs के पास। तो traechia में आपकी एयर जाती है। traechia आपका देखिए यहाँ पे दिख रहा है इतनी लंबी सी। उसके बाद traechia आपका दो भागों में बढ़ जाता है। तो जो दो भागों में बढ़ता है उसको बोलते हैं ब्रोंकाई। तो दो भागों में बढ़ता है तो दो lungs होते हैं हमारे, तो दो एक एक ब्रोंकाई एक एक lungs में चले जाते हैं। तो उन ब्रोंकाई में एयर हमारे lungs में जाता है कि श्वसन का काम lungs में ही होता है। आपका आ, सांस को अंदर बाहर फेंकना, सांस को अंदर लेना lungs के द्वारा ही होता है। तो ब्रोंकाई दोनों lungs में चले जाते हैं, एक एक ब्रोंकाई। फिर उसके बाद इस ब्रोंकाई के अंदर भी कई ब्रांचेज निकलती हैं जिसको बोलते हैं ब्रोंकियोलस। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, एक ब्रोंकियो ब्रोंकाई में कई तरह के ब्रोंकियोलस निकले हैं, तो उसको bronchioles बोलते हैं। फिर उसकी bronchioles के छोर पे यानी कि उसके इंड पार्ट पे आपको गुच्छे के नुमा आकृति दिखेगी। यहाँ पे लास्ट में देखिए, यहाँ पे हम तीर मार के दिखाए हैं, इसको बोलते हैं alveoli. Alveoli क्या होता है? इसी इसको बोलते हैं वायु कोष्टक। इसी में आपका एयर आता है, इसमें एयर आता है, इसी से एयर आपके blood में जाता है, फिर फिर carbon dioxide आपके इसी alveoli से होकर आपके traechia से होते हुए, माउथ से होते हुए बाहर आता है। तो इस alveoli में जब oxygen की गैस की मात्रा जब आती है, carbon dioxide नाइट्रोजन सभी आते हैं, तो इसमें जो blood होता है हमारा केवल oxygen की मात्रा को ले लेता है। oxygen की मात्रा को ले लेता है, वो आपके blood के थ्रू लेकर जाता है आपके ऑर्गन के पास। ऑर्गन में जो सेल होती हैं, सेल के पास लेता है। सेल में आपका होता है माइटोकांड्रिया, जो क्या कहलाता है, कोशिका का बिजली घर कहलाता है। वही क्या करता है, ग्लूकोज को जलाने का काम करता है, यानी कि श्वसन का प्रोसेस उसी सेल में होता है। तो oxygen जाती है तो ग्लूकोज जलता है, फिर वहाँ से आपका मिलता है एटीपी, फिर आपको बनता है वहाँ पे carbon dioxide एंड उष्मा निकलती है। तो carbon dioxide जो गैस बनती है, फिर उसको blood लेकर आता है, इसी alveoli में लिया कर छोड़ देता है। Alveoli फिर उसको उस carbon dioxide को traechia के माध्यम से, ब्रोंकाई के माध्यम से, नोज के माध्यम से उसको बाहर ढकेल देता है lungs. तो जो सांस को लेने में, बाहर छोड़ने में, अंदर लेने में जो diafram मेन काम करता है। जब हम सांस को अंदर लेते हैं तो diafram नीचे चला आता है, जब सांस को बाहर छोड़ते हैं तो diafram ऊपर चला जाता है। जो alveoli होता है इसी में आपका गैस का आदान प्रदान होता है, गैस बाहर जाती है, फिर गैस को blood इसको ले, blood का काम क्या होता है, गैस का एक्सचेंज कराना, यानी गैसों का परिवहन कराना blood का काम होता है। Blood आपके इसी alveoli में आकर रहते हैं। तो जब गैस इस alveoli में आती है, वायु कोष्टक में आती है, तो यहाँ पे oxygen गैस को blood लेकर जाता है, फिर carbon dioxide को वहाँ से इस alveoli में लेकर आता है। तो इससे हमारा क्या होता है, श्वसन की प्रक्रिया पूरी होती है। तो समझ लिया आपने respiratory system क्या होता है, श्वसन तंत्र क्या होता है। उम्मीद होगा पसंद आएगा वीडियो। अगर वीडियो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। एंड हमारी जो पीछे की वीडियो हमारे Biology से रिलेटेड, ड्रग्स से रिलेटेड, फार्मेसी से रिलेटेड वीडियो पड़ी हुई हैं, उनको भी जाकर आप एक बार देख और चेकआउट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।